आमतौर पर यह देखा गया है कि प्रमुख दलों से बड़ी संख्या में मतदाता नाराज होते हैं, लेकिन विकल्प ना होने के कारण उनके प्रत्याशी को बार बार मजबूरन वोट देते हैं। मगर निर्दलीय उम्मीदवारों की अगर बात करें तो उनके पास ऐसा विकल्प की कमी नहीं होती है। नमस्कार दर्शकों, मेरा नाम है क्षितिज और आप देखना शुरू कर चुके हैं राजस्थान संवाद की बेहद खास पेशकश निर्दलीय संवाद, जहां आज हम बात करेंगे कि निर्दलीय उम्मीदवारों के महत्व आखिर क्या-क्या होते हैं या निर्दलीय उम्मीदवार ही क्यों जनता के लिए भला सोच सकते हैं। देखिए, निर्दलीय उम्मीदवार वे उम्मीदवार होते हैं जो किसी भी राजनीतिक दल से संबंधित नहीं होते हैं। वे स्वतंत्र रूप से चुनाव लड़ते हैं और अपने स्वयं के एजेंडे और नीतियों का समर्थन करते हैं। निर्दलीय उम्मीदवार के चुनाव क्षेत्र के मतदाताओं को कई नए विकल्प प्रदान करते हैं। निर्दलीय उम्मीदवारों के चुनाव क्षेत्र के मतदाताओं के लिए क्या-क्या फायदे होते हैं, अब इसके बारे में भी हम जान लेते हैं। देखिए, पहला फायदा तो ये होता है कि ज़्यादा विकल्प होता है, यानी कि निर्दलीय उम्मीदवार मतदाताओं को अधिक विकल्प प्रदान करते हैं। मतदाता उन निर्दलीय मतदाता उन उम्मीदवारों को वोट दे सकते हैं जो उनके विचारों और मूल्यों से सबसे ज़्यादा प्रतिनिधित्व करते हैं। दूसरे की अगर हम बात करें तो वो होता है ज़्यादा से ज़्यादा स्वतंत्रता, यानी कि निर्दलीय उम्मीदवार अक्सर प्रमुख दलों के उम्मीदवारों की तुलना में अधिक इंडिपेंडेंट होते हैं। वे किसी भी राजनीतिक दल के दबाव के अधीन नहीं होते, इसलिए वे अपने मतदाताओं के हित के लिए ज़्यादा से ज़्यादा प्रभावी ढंग से काम कर सकते हैं। अब अगर बात करें नए दृष्टिकोण की भी, तो वहाँ पे भी निर्दलीय हमेशा अव्वल दर्जे में रहते हैं, क्योंकि निर्दलीय स्वतंत्र रूप से काम करते हैं और उनका अपना एक दृष्टिकोण होता है। पार्टी की ना सुनकर के खुद की सुन के जनता के लिए काम करना, यही बेहतर बनाती है एक निर्दलीय को। इस पूरी रिपोर्ट का अगर हम एक निष्कर्ष निकालें तो वो ये आता है कि निर्दलीय उम्मीदवार चुनाव प्रक्रिया को अधिक प्रतिस्पर्धी और समावेशी बनाने में मददगार साबित होते हैं। वे मतदाताओं को अधिक विकल्प प्रदान करते हैं और अक्सर प्रमुख दलों के उम्मीदवारों की तुलना में ज़्यादा इंडिपेंडेंट होते हैं। उदाहरण के लिए हम कह सकते हैं, मान सकते हैं कि निर्दलीय उम्मीदवारों को बढ़ावा देने के लिए सरकार और राजनीतिक दल उन्हें अधिक धन और संसाधन प्रदान कर सकते हैं। निर्दलीय उम्मीदवारों को चुनावी बहसों और मीडिया कवरेज में अधिक समान रूप से शामिल किया जाना चाहिए। मतदाताओं को निर्दलीय उम्मीदवारों के बारे में अधिक जानकारी प्रदान की जानी चाहिए ताकि वे उन्हें सूचित निर्णय ले सकें। निर्दलीय उम्मीदवारों की सफलता के लिए उन्हें मजबूत और लोकप्रिय एजेंडे और नीतियों की आवश्यकता होती है। उन्हें प्रभावी प्रचार और अभियान चलाने की आवश्यकता होती है। उन्हें मतदाताओं के बीच अपने आप को स्थापित करने और उन्हें ये समझाने के लिए की आवश्यकता होती है कि उनके प्रतिनिधित्व के लिए सबसे अच्छा वो व्यक्ति है। निर्दलीय उम्मीदवारों के चुनाव क्षेत्र के मतदाताओं को निर्दलीय उम्मीदवारों के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए शोध करने की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। उन्हें ये तय करने के लिए अपने मतों का उपयोग में लाना होता है कि क्या कि आखिर वो कि आखिर वो कौन से उम्मीदवार हैं जो उन्हें अच्छे से उनके लिए काम कर सकते हैं, उनके हित में सोच सकते हैं। और आपका क्या ख्याल है निर्दलीय उम्मीदवारों के बारे में, या आपको क्या लगता है कि पार्टी के जो उम्मीदवार या विधायक या सांसद होते हैं, या फिर अगर हम बात कर रहे हैं निर्दलीय उम्मीदवार, सांसद, विधायक की, कौन से ज़्यादा बेहतर होते हैं, किसकी जो कार्य प्रणाली होती है, किसी का काम करने का जो तरीका होता है वो कि, कि किसका बेहतर होता है, आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और साथ में लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा हमारा चैनल। शुक्रिया।